करते हैं सबसे पहले mcqs हमने discuss करने mcqs chapter 6 के आप से कहा गया था mcqs number 21 से लेके 60 तक आपने attempt करके लाने हैं तो discussion start करते हैं सबसे पहले 21 से लेके 30 तक जे 24 which of the following statement is correct disposable income is equal to consumption plus saving पहले तो मुझे बताइए ये national income और disposable income में क्या फरक है या लफज income और disposable income में क्या फरक है जो tax deduct होने से पहले income हो उसे हम कहते हैं simple income या national income और जो tax deduct होने के बाद direct tax income tax deduct होने के बाद income हो से कहते हैं disposable income disposable का मतलब जो हम हर्च कर सकते हैं तो अगर मेरी 70 फाजन पर 1000 है उसमें इतने पार्स होते हैं दो या तो मैं इस 900 को खर्च करूंगा या सेव करूंगा तो disposable income is equal to consumption plus saving यानि जो चीजे मैं consumer goods खरीदने में जो पैसे लगा दूँगा वो मेरी consumption है और मैंने जो इन से कर फर्च कीजिए कि 700 मैं हर्च कर लेता हूं 200 बजा लेता हूं तो मेरी disposable income 900 और मेरी consumption 700 saving कितनी हुई 200 तो इसका मतलब यह हुआ कि जो पहली बात कर रहा है disposable income is equal to consumption plus saving यह ठीक कर रहा है consumption saving को add करें तो disposable income बन दें फिर कर रहा है disposable income is equal to personal income less personal taxes अब मेरी जो 1000 है वो मेरी personal income है मेरी 1000 क्या है personal income उसमें से जो टेक्सिज लेस कर दें तो disposable यह भी ठीक बात कर रहा है कि disposable income है personal income यानि जो मिझे 1000 मिला माइनस direct taxes जो मेरे personal taxes 100 is equal to 900 यह भी disposable income है और चुक्छा disposable income के दो हिस्से होते हैं यहां कंजम्शन या saving कि दोनों को add कर लें यह भी disposable income बनेगा थर्ड में क्या कर रहा है disposable income is spent on consumer goods and services are saved कि disposable income यह तो consumer goods पे खर्च की जाती है यह सेव की जाती है यह ठीक हर रहा है यह सी बैसिकली पार्ट एक ही elaboration है तो मतलब तीनों स्टेटमेंट्स उसकी correct है तो correct option क्या होगी D all of the above ठीक है all of the above इसमें सबसे एहम लाइन ए है ए बी सी तिनों correct है लेकिन सबसे एहम लाइन क्या है इसको highlight करें कि हमारी income जो होती है इसके दो ही से होते हैं consumption और एक से जी next 30 तक और की question 25 25 में कह रहा है consider the following with reference to circular flow of national income circular flow of national income के हवाले से इनको consider कीजिए subsidies on agriculture produce, import of capital goods, export of consumer goods, devise of withholding tax, which of impose करना, impose किया tax levied, which of the above represents injections into the circular flow of national income कह रहे हैं इन में से कौन सी है जो के circular flow of national income में injection को represent कर रहे हैं बताईए subsidy क्या होता है यह subsidy injection है यह के withdrawal है, injection ठीक है इसके बाद इंपोर्ट of capital gains इंपोर्ट विड्रॉल एक्सपोर्ट इंजेक्शन टैक्सिस विड्रॉल इसका मताब है ए और सी जो है यह हमारी इंजेक्शन है और बी और डी विड्रॉल है पूछ क्या रहा है इंजेक्शन तो कौन सी होंगी ए और सी यानि सी पार्ट सी पार्ट होगा 25 का जी कि यही समझ आई हमें विड्रॉल और इंजेक्शन के बारे में पूछ रहा कलियर और की question 30 तक 30 30 वीच ओउव्डव्ड पार्ट ही रीप्रैंट्र विड्रॉल फ्रॉल फ्रीड फ्लोत फ्लो फ्लो अजिन्स नेंग अधृट राइस इन कंजंप्शन डैफिशिट इन बैलन्स ओफ ट्रेड बैलन्स ओफ ट्रेड किसको कहता है देखें बैलन्स ओफ ट्रेड या बैलन्स ओफ पेमेंट फिलहाल एक ही चीज समझें यहां पर लिख लिजिए बैलन्स ओफ ट्रेड या बैलन्स ओफ पेमेंट एक ही बात सम consumption increase होंगी क्या यह withdrawal है deficit in balance of trade deficit का मतलब क्या है deficit का मतलब import ज्यादा है export कम है अगर import ज्यादा है export कम है यह क्या होगा ड्वेजे विड्रॉल और अगर सर्प्लस का मतलब किया है एक्सपर्ट जएदा इंपॉर्ट गम है इसका मतलब है नेट एक्सपोर्ट है यह क्या होगा इनजेक्शन तो उसने विड्रॉल का पूछा है क्रेक्टर ओप्शन क्या होई B जे और की क्वेस्टन 30 तक और की क्वेस्टन नहीं चलिए 31 से 40 तक 31 Assume that 2017 the nominal gross domestic product of a country is 500 Billion and the price index is 200 if the price index was 150 in 2010 what would be the real gross domestic प्रोड़क्ट ऑफ दी कंट्री इन 2017 कंप्यूटिट इन टरम्स ऑफ 2010 प्राइस इंडेक्स था 150 इस साल हो गया 200 यानि जो चीज 2010 में 150 रभी कि थी अब कितने की मिल रही है 200 की कहता है अगर 2000 अब इस वक्त जी डी पी है 500 इसको बताईए 2010 में कि प्राइस के लिहासे कितना होगी यानि हमने इसको डिसकाउंट करना 2010 में आपने वो स्टैट में पढ़ा होगा इंडेक्स नंबर उसमें बताया करता था कि एगर एक येर में प्राइस लेवल ये है और सेकिंड येर में प्राइस लेवल ये है तो हमने उसको डिसकाउंट बेस रेट के उपर कैलकुलेशन करनी होती थी यह वही क्वेस्टन है 2010 इसका प्राइस लेवल कितना था 150 इस साल कितना है 200 और इस साल की जीडीशन क्यावग अभाएंडम अब हमने से बेस येर पे क्ल्कुलेट करना है क्या करेंगे 500 दिवाइडिट भाएंड़िट पाइडवाएंड़ प्राइस इंडेक्स इस वक्त 200 है यानि प्राइस ही रही है तो इस वक्त बताइए हमारा जो रियल जी डिपी इसे तो इन्फलेशन होई या डिफलेशन अब आज की अगर जी डिपी है उससे हमने बेस ये पर calculate करना GDP कम होगी ज्यादा होगी है कम होगी अब बताइए कितने परसंट प्राइस इंक्रीज हुई है जितने प्रसंट हुई है प्राइस इंक्रीज उतने से उसको हम डिवाइड करतेंगे या सिंप्ली 500 डिवाइड बैट्रू हंड्र मल्डिप्लाइब बाम फिफ्टी ठीक है यह calculation समझाए या आपको भई GDP डिफलेटर का फार्मला क्या था इंफलेशन रेट इंफलेशन रेट कल्कुलेट करें कितना इंफलेट करें कितना इंफलेट करें नॉमिनल जीडीप को रियर जीडीपे convert करने के लिए जीडीपे डिफलेटर चाहिए होता ना करते हैं और हुआ है धूंटर डिवाइड बैवन फिफटि हां जी बिलकुल मकर सकते हैं दूसरा त्रिकह गटिकृटर के जीडीपे तो डिवाइड कर दीजिए रियल जीडी पी ऐसी होता है नॉमिनल जीडी डिवाइड बाइड डिवाइड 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 आपने कल्कुलेट किया कि कितना अंसर आया 375 सी ऑप्ष्ण क्रेक्टर जहां पर कल्कुलेशन आती है हमारे बारा बच जाते है तर्टी वान की को समझाई चलिए नेक्स्ट थर्डीटू मैं सबस्क्राइड करें यह आपके पास थे consumer expenditure aggregate demand का hernicas अग्रीगे इमांट का फार्रमला क्या है में बता है मैंप्नाइट सी प्लसफाइब्स-डिक्प्रिक स्न एक्समा एक्समिनस हैम्सी कितना टू-फिफ्टी कितना है फाइफंड़ सी प्लस प्लस prob जी ऑाइजमी मैंप्लसएइम एक्सपोर्ट्स दी हुई है उसना भई एक्सपोर्ट्स नहीं है इंपोर्ट है टेक्स और डेप्रिसियेशन का कोई काम ही नहीं यहां पे एग्रीगे डिमांड की कल्कुलेशन में तो सी प्लस जी 750 माइनस इंपोर्ट 100 650 आएगा तो सिंपल था यह किन्हों ने पूछा था क्वेस्ट्स अच्छा बाई आपने पूछने से पहले कैल्कुलेट करके देखा था कि नहीं देखा था यह वैसी देखा जो मुश्किल लगा वो पूछ लिया जी 31 से 40 तक और कोई क्वेस्ट्स पूछना चाहते हूं पूछ ले 34 वैन एकॉनमिस्स पीक ऑफ इन्वेस्ट्मेंट यह स्पीकिंग ऑफ पार्ट ओफ जी डी पी यूज्ड बाय हाउसफोल्ड फार करंड यूज जी डी बी का वह इसा जो हाउसफोल्ड यूज कर वह तो कंजम्शन होता है भाई बी दा पार्ट ओफ जी डी पी पास्ट अंड प्रेजन डैट हैस बीन सेट असाइड तो एड तो प्रोड़क्टिव कपैस्टी जो के लाइदा रख दिया गया है ताके बाद में प्रोड़क्शन कपैस्टी को यूज करने के लिए इस्तमाल किया है वो तो सेविंग जो से होगा हमारा तो गर्मेंट एक्समेंडिचर हो जाएगा ना नेक्स्ट अपार्ट ओफ जी डी पी यूजड बाइब बिजनिस यूजड बाइब बिजनिस इसको अंडरलाइन करें तो एड तो प्रोड़क्टिव कपैस्टी एंड वाउस होल्ट वैड तो देर स्टॉक अफ कंजम्शन होता है स्वाए एक के हाउस होल्ट जो भी खर्चा करेंगे है वो कंजम्शन होता है स्वाए एक निया गर बनाने के अगर हाउस होल्ट निया गर बनाते हैं वो कंजम्शन नहीं कहलाता वो इन्वेस्मेंट कहलाता है ठीक है वो इन्वेस्मेंट कहलाता है तो इ क्पाइस्टी को इंक्रीज के दिने के लिए हर्च करते हैं या जो हाउसवोड ने गर बनाते हैं जी फोटी तक और की क्वेस्टन ये फारोनिंगम पता आपको क्या होती है नेट फारोनिंगम नेट प्रॉपर्टी फ्रॉम अबरॉड जब जी डीपी में से नेट प्रॉपर्टी फ्रॉम अबरॉड एड करते हैं एड करते हैं तो फिर हम जी एनपी पे जाते हैं अगर जी एनपी से वो लेस कर देंगे जी यह हमारा A है, नहीं C क्या है, B तो नहीं, एड तो नहीं होगा ना, क्योंकि रिवर्स जा रहे है, अगर सेट अवे हैं, GDP से GNP कि तरफ जाएं, तो फिर उसको जी, 40 तक और कोई इशू, अच्छा, 50 तक कोई इशू लेकिन एक काम कीजिए, क्वेस्टन नमबर 43, जो है, MC क्योंबर 43, ये काड़ दीजिए, ये नियमने करना, और आपने 10 घंटे इसी क्वेस्टन को समझने में लगा दी होंगे हैं ना, जी, 50 तक कोई क्वेस्टन हों तो पूछ लेजिए, ये पेंडिंग निसको काड़ दे, 43 काड़ देजिए, जी, और की क्वेस्टन, 41, 41 सुनिए, डिस्पोजिबल इंकम इस सेम एस परसनल इंकम, परसनल इंकम परसनल इंकम एक ही है, अब भी बड़ा है, किया बताहिए, आप बताहिए, परसनल इंकम इंकम में क्या फरकर है, इस इस कौन से टैक्स है, परिसनल इअट सब्सक्राइल जरस य के रह सेम एस नहीं पहलहां फर गलत है, ब इंकम डैटी इस उज्ज्वेह और कंसम्शन, नहीं ही भापिया सार वेलफियर नहीं यह एर्रेलिवेंट क्रेक्ट ऑप्शन क्या हुई से 50 तक और की क्वेस्टन चालिये 48 भी आते हैं वें दानेशनल इंकम इस इकलीब्रियम एन इंक्रीज इन वेस्टमेंट कॉज इस दाइकलीब्रियम तो चेंज विच चेंज ओफ एक्विलेंट वैल्यू वूड ब्रिंग नैशनल इंकम तो इस ओरीजनल इंक्रीब्रियम लेवल अब देखें आपको पता है कि नैशनल इंकम यानि एग्रिगेट में कोई एक चीज भी एड़ हो तो नैशनल इंकम चेंज हो जाएगी एग्रिगेट डिमांड चेंज हो जाएगा क्या होगा आउटबूट बढ़ जाएगी कहता है कौन सा एक्विलेंट चेंज होगा कि यह वापस एक्लीब्रियम पर आ जाएगा सी इसका अंसर है यह कि सी जी या एक्स माइनस में से एक्विलेंट लैस हो जाए चीज़ है डिक्रीज हो जाएग ऑप्शन दे रहे हमें डिक्रीज इन गर्मिंट स्पेंडिंग बिलकुल स्पेंडिंग गर्मिंट स्पेंडिंग तो इस तरह एक्विभी बढए गी है डिक्रीज इन गॉप्मेंट टैक्स सप्पॉटरो होगी तो हमारा 50 तक कोई क्वेस्टन 50 and increase in disposable income जब disposable income में increase हो लोगों की income increase हो तो क्या होगा increase demand of economic goods चीजों की demand increase होगी क्या जब लोगों की income increase होगी डिमांड परक पड़ेगा कोई क्रीजों की रिडियूस्ट डिमांड ओफिकनामिक गुड गैलत रिडियूस्पेंडिंग डिमांड इंक्रीजों की जाहरे ज्यादा खर्च करेंगे हैस्टन एकॉनमी तो याद रखे जब disposable income increase होगी तो डिमांड इंक्रीजों की spending increase होगी तो तो प्रेक्ट आप्शन नमारी क्या हुए यह जी तक और की question लिए चले 51 से 60 कोई question है तो पूछ लीजिए लेकिन पहले correction कर लें जो मैं कर वा 54 को काड़ दीजिए 54 को बिल्कुल exclude कर दें काड़ दें और 52 के साथ लिख लें पैंडिंग यह चैटर 11 में discuss करेंगे इससे पहले भी कुछ question है ना चैटर 6 के जो हमने पैंडिंग कर दी है वो सारे question चैटर 11 में discuss होंगे ठीक है चैटर 11 में discuss होंगे फिफ्टी टू मैंने कहा चैटर 11 में जाएगा फिफ्टी फॉर को रिलीड कर देना है भाई काट देजिए जी और क्वेस्टन फिफ्टी फाइफ कोई काल्कुलेशन आ गई कंजूमर प्राइस इंटेक्स दिस यह वन थर्टी फाइव वर्स लास्ट यह वन टुवन टीफाइव इसका मतलब क्या हुआ पिछले साल जिस इसके प्राइस एक सो पच्चीस थी इस साल उसकी प्राइस एक सो पान टीस है एक शीज की कीमत 125 से बढ़के 135 हुई उसमें 10 परसंट है निक्रीज हुआ अब भाई मैथ में नहीं किया एक क्वेस्टन करें कैलकुलेशन करें जरह कि एट परसंट कैसे कल्कुलेट किया वान थर्टीफाइट यह वान टॉन्टीफाइव अब वह कहा है सरे तो 108 आ रहा है देखना चलिए छोड़ें वाहिए छोड़ दें जी सिक्सी तक कोई और क्वेस्टन कोई क्वेस्टन नहीं बागी सारे इसी तक कोई प्राब्लम तो नहीं है एक सारा असी हा गया है यह मैं इसका कुछ नहीं कर सकते हैं कल के लिए सुनने जिए कल के लिए आपका MCQs हैं अचा सोरी कल तो है Friday तो कल हमारा लेक्चर वैसे थोड़ा duration कम होती है और कल चीज़े भी मैंने एहम करवानी आपको इसलिए कल MCQs नहीं होंगे परसों डिसकस होंगे और 61 से लेके 90 तक पूरे इसमें नोट कर लिजिए कि आपने 69 MCQ नहीं करना 69 डिलीट करने 76 भी डिलीट कर दे और डिलीट कर दीजिए 69 76 और 82 यह आपने नहीं करने और बाई नहीं आएंगे मेरी जिम्मेदारी यह पेपर में आगे तो जी और वैसे भी आई कैप वाले नहीं है आई कैप वाले तो हमने सारे कर दी है ना जी चलिए बस कर लिए आप वापेस की दरफ चलते हैं प्रीवर्स लेक्षर में हमने चैप्रेश सिक्स को कंक्लूड किया चैप्रेश सिक्स में कोई क्वेस्टन पूछना चाहते हो पूछ लिजिए AD is equal to GDP कहना थोड़ा सा गलत है क्योंके aggregate demand increase होने से GDP increase होती है जो हम डियाग्राम बनाते हैं उसमें aggregate demand तो हमारा कर्व होता है और GDP x-axis बे हम calculate कर रहे होते हैं ठीक है तो aggregate demand में और GDP में फरक है हाँ factors सेम है लेकिन हम calculation में इसको सेम रखते हैं conceptually फरक है दोनों जी और की question Keynesian approach में aggregate supply का right word shift उससे क्या फरक पड़ेगा चलिए सुनने जीए इन्होंने का सर Keynesian approach में change in equilibrium बता दीजी हमने last lecture में aggregate demand का तो shift सीखा था supply का नहीं सीखा वो इसलिए मैंने नहीं करवाया था कि उससे फरक कोई नहीं पड़ता बारहाल मैं बता देता हूं आपको कि यह जीडिवी अटेंटिव हो जाई जारा जीडिवी यह नेशनल आउटकोट यहां पर है एवरेज प्राइस लेवल यह हमारा एग्रिगेट सप्लाइब कर एग्रिगेट सप्लाइब यह एग्रिगेट डिमांड कर एकलीबियम पॉइंट हमारा क्या हुआ है यह नौर एग्रिगेट डिमांड राइट वर्ड शिफ्ट लेफ्ट यह मैं आपको एक्स्मेंड किया था लास्ट लेक्चर में क्रेंसर एग्रिगेट सप्लाइब में राइट वर्ड शिफ्ट है वह इंक्रीज होजाए तो क्या होगा देखेंगेंपरोच के मताबी किसे कोई फर्क ने पढ़ेगा क्योंकि अगर है यह होगा अग्रिगेट सप्लाइए में इनक्रीज अब बताइये क्या आग्रिगेट सप्लाइए decrease हो जाए वो यहां पर आ जाएगा फिर भी कोई फरक ने पड़ेगा तो अगर economy spare capacity पे है इसे केंज ने क्या निकाला अगर economy spare capacity पे है तो aggregate supply के increase decrease होने से कोई फरक ने पड़ता हाँ अगर economy full capacity पे है फिर aggregate supply से फरक पड़ेगा हाँ जी जैसे अगर फर्ज कीजिए वह भी दिखा दूँ आपको spare capacity अगर फर्ज कीजिए यह है यह है अग्रिगेट डिमांड economy देखें फुल कपैस्टी पे है तो करेंटली हमारा equilibrium point यह है इन और अब अगर फुल कपैस्टी पे है अब इंक्रीज करें अग्रिगेट सप्लाई अग्रिगेट सप्लाई बन अब देखिए equilibrium point चेंज हुआ के नहीं हुआ अब हमारा नया equilibrium point यह आग्या इपन ठीक है यही केंज ने कहा कि अगर economy में स्पेर कपैस्टी है तो एग्रिगेट डिमांड को आपको चेंज करना चाहिए इंक्रीज डिग्रिज करना एक्रिगेट सप्लाई को नहीं करना चाहिए और अगर एकानोमी फुल कपैस्टी भी है फिर आपनी एकानोमी को इंफ्रूंस करने के लिए एग्रिगेट सप्लाई को चेंज करें यह क्रियर हो भब है यह केंज का कंसेप्ट था और की क्वेस्टिन कोई कंसेप्ट चलिए आज हम फिर चेप्टर सेवन स्टार्ट करने जा रहे हैं असल में अगर आप मेरे से पूछे सर हमारे तकरीबन आगे जितने भी टॉपिक्स हैं या कम असकम चार बड़े टॉपिक्स उनको एक लफ़ज में एक कंसेप्ट में समझा दे आगे हम पढ तो मैं कहूंगा कि हमने एगरीगे डिमांड के बारे में क्या बड़ा एगरीगे डिमांड इस इक्वल टू सी प्लस आई प्लस जी सी प्लस आई प्लस जी प्लस यही क्वेशन पढ़ी हमने अगले जो हमारे चार बड़े चेप्टर्स हैं उन में हम इनी चारों कंपोनेंट्स को डिटील में सड़ी करेंगे कंजंप्शन क्या है इसके डिटर्मिनेंट्स क्या है किन चीजों की वज़ा से कंजंप्शन क्रीजर डिगरीट बड़े के डिमांड एकॉनमी को इंफ्लोंस करती है अगर हम सब्जेक्ट को डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमें यह देखना पड़ेगा कि फिर यह वा पड़े गेंट है तो फिर अगर हम सब्जेक्ट को मजब्शी डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो हमें सीकना पड़ेगा कि यह जो चार न्यों क्युक्वनरंद करते हैं मजीर डिटेल में पढ़ना पड़ेगा तो अब जो हमारे नेक्स core होंगी है उनमें हम magist değildi करेंगे का detail में analysis करेंगे ठीक है एक chapter हमारा होगा जिसमें बिलकि दो chapters होंगे एक में हम text की बात कर रहे होंगे और एक में गर्मिंट expenditure की बात करेंगे यहां पर दो government expenditure है ना लेकिन जब हम detail में study करेंगे तो यह पढ़ेंगे कि government expenditure कम ज्यादा होता है in is purely a factor is Netz着 hai o запा estar जोके टेक्स किना आया तो Song के इंटर्रिरे़ड़िड है तो हमने एक टॉपिक में डिटेल में पढ़ना है कि टेक्स सिस्टम के बारे लिंक्ट है एक चैप्टर रहा है का हमारा जो के इस से से रिलेट एक होगा जो के गम्मिंट एक्सपेंडिचर लास टेक्सिस से रिलेट कर यह डिसकेशन होनी है यह समझ लीजिए आगे आपको जो मैक्रो नामिस में पढ़नी है उनकी समरी बता रहा हूं इसले बस बता रहा हूं एक हमने एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट इस से रिलेटिट पढ़ना है वह क्या होगा बैलन्स ओफ करना चाहिए एक्सपोर्ट को कैसे बढ़ाना चाहिए ठीक है वह छोटे मोठे यह मैंड़ इन्वेस्मेंट में और कंजम्शन में हम यह पढ़ेंगे इनके यह किन चीज़ों पर डिपेंड करती है इनको बढ़ाना हो तो किस तरीके सा बढ़ाया जा सकता है इन्वेस्में इनक्रीज करनी है डिटर्मिनर्स के इन्वेस्मेंट के और इसको इनक्रीज कैसे किया जा सकता है टाइप्स किया है डिटर्मिनर्स टाइप्स भी प्लस डिटर्मिनर्स भी इसी तरह कंजम्शन की भी टाइप्स भी प्लस डिटर्मिनर्स भी तो आज जो हम चैप्टर सेव करने जा रहे हैं, वो हमारा रिलेट करता है consumption से और investment से, इसमें सारे concepts नहीं पढ़ेंगे इस chapter में, consumption investment के कुछ concept next chapter में भी है, ठीक है, लेकिन इस chapter में हमारी जो basic description हो, consumption investment में होगी, next chapter में भी हम इनी concepts के बारे में कुछ detail में बढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम government spending और फिर import export की तरफ से, कुछ समझ है, अच्छा अब इस chapter का title पड़िये जरा, क्या है chapter 7 का, consumption saving and investment, अच्छा consumption तो समझ में आता है हमें बढ़ना चाहिए, क्यों बढ़ना चाहिए, क्योंकि ये एक demand का component है, investment के बारे में भी समझ आती है, पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए, component है, saving के बारे में क्यों पढ़ना है, क्योंकि consumption, हमारी income का वो हिसा जो हम consume नहीं करते हैं, saving consumption से भी link करती है, investment से भी link करती है, consumption से कैसे link करती है, income का वो हिसा जो consume नहीं करते हैं, सेविंग होता है इन्वेस्मेंट से कैसे लिंग करते हैं कि जो हैउस होल्ड सेव करते हैं बैंक में जमा करवाते हैं वही इन्वेस्मेंट बनता है पर कैपिटल फार्मेशन में बढ़ा था नहीं इसे लिए मेजर डिसकेशन हमारी कंजम्शन इसमेंट में होगी लेकिन दर्मियान में कुछ छोटी से डिसकेशन सेविंग भी करेंगे हैं क्लियर हो गया आज का कंसर्ट बहुत ही बेसिक है क्या कंजम्शन क्या है इसको डिफाइ में रिंकम का वह साय डिस पोजेबलल नंकम का वह साब कंजम्शन क्या है हमारे भी बेस्पोस्थीबंअ का वह साथ विची सपैंट भाइंग जो हाउज्ट हर्च करते हैं प्रोड़ेटिव कपेस्टी इंक्रीज करने के लिए या चीजहों को कंजूम करने के लिए पर्चेज ऑफ कंजूमर गूड एंड सर्वीसिस को खरीदने क्विए consumer goods में investment goods में फरक पता है ना आपको investment goods ऐसी goods होती हैं जो दूसरी चीज़ों को produce करने में काम आती है consumer goods वो goods होती हैं जो हम जो consumer household consume करते हैं consumption समझाई part of disposable income which is spent by household अगर मैं आप से कहूं समझाया consumption सेविंग अभी नहीं समझाया मैं आप सेविंग को define करें कैसे करेंगे part of disposable income which is not spent by household वो saving है वह यह बात समझाया है फिर कहता है consumption के determinants बताओ consumption के determinants के क्या मुराद है वो factors जो consumption को effect करते हैं जिनकी वजह से consumption increase या decrease होती है चेंज होती है कोंसे factors हैं पहला यह easy है जैसे जिसे पढ़ते जाएंगे समझाती जाएगी आपका काम सिर्फ इन heading को याद करना है इससे आगे detail आपने खुद बनानी है अपनी common sense अपने concept की मदद से disposable income बताइए क्या concept होगा disposable income increase हो consumption increase होगी decrease disposable income increase तो consumption increase distribution of wealth अच्छा income और wealth में क्या फरक है income वो जो हम monthly basis पे earn करते हैं wealth वो जो हम पिछले कई सालों से accumulate कर चुक है accumulated saving एक तरह से कह सकते हैं है हमारे ठीक है तो distribution of wealth अगर equal हो distribution of wealth equal तो consumption बढ़ेगी अगर distribution of wealth unequal है consumption कम होगी चोटी से example से बात समझते हैं first किजिए class में 100 students हैं और हर student को पहली option concept समझाने के लिए कह रहा हूं hundred rupees है पूरी economy की wealth पहली हर एक के पास एक रुपया है दूसरी option हर एक के पास एक पैसा है 99 student के पास एक पैसा है सो में स्वाट के पास 99 रुपे और एक पैसा है इक्वाल डिस्टिबूशन वैल्थ है पहले वाली जब एक रुपया है बताएए केंटीन में जाके किस स्वेशन में expenses ज्यादा consumption ज्यादा होगी जब सब के पास एक रुपया होगा क्यूंकि हर एक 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 रुपया सारा ना से 70 पे 70 पासे तो खर्च करेगा हर शोर्ड लेकिन अकर हर एक के पास एंगम भी एक एक पैसा है तो वो ज्यादा सथा एक पैसा खर्च करेगा और जो सोवा स्रोंट है और जिसके बाद नानोर वे है क्या वो पर चतर पर खर्च करेगा वो इतना तो खर्च कर रही नहीं है वो ज्यादा था एक दूर पर खर्च करेगा इसलिए economist हमेशा यह कहते हैं कि equal distribution of wealth होना economy के लिए अच्छा है equal distribution of wealth से consumption increase होती है तो जरा मुझे सोच के बताईए हमने comparison पड़ा था एक वक्त में chapter 1 का Islamic economic system का capitalist economy से दोनों favor करते हैं equal distribution of wealth को लेकिन equal distribution of wealth capitalist economy में कम होती है capitalist economy में या हमारी जो traditional economic system होते है other than Islamic system उसमें equal distribution of wealth कैसे की जाती है mechanism क्या होता है टेक्सिस के जरीए से अमेर लोगों से टेक्स लिया जाता है गरीब लोगों को दिया जाता है और Islamic economic system में distribution of wealth कैसे जकात और सदकात शाबाश तो यह concept समझा है distribution of wealth equal होगी तो consumption बढ़ेगे expectation about price changes अगर आपको पता चले यह इस concept को पढ़ते पढ़ते आपको demand के determination शाबाश याद आएंगे expectation about price चेंज आज को पता चले पेट्रोल की price increase होने वाली है आज की demand या consumption क्या होगी बढ़ जाएगी तो अगर expectation of prices इंक्रीज होंगी future में consumption बढ़ जाएगी और expectation of prices decrease होंगी क्योंकि लोग कहेंगे इसाद जब prices decrease होंगी तब भी खर्च कर लेंगे अगर चेंज इन इंट्रस्ट रेट यह बताएगे मेरे वाई सर्फ समझ आ रहा है तो आप explain कीजिए चेंजी इंट्रस्ट रेट का consumption पर क्या फरक है अगर स्टेट बैंक को पाकिस्तान इंट्रस्ट रेट कम कर दे मैं consumption के उपर फेक्ट पूछ रहा हूं या इसको ऐसे लेते हैं फर्च कीजिए गाड़ियां लीज पे लेनी है बैंक से और बैंक ने इंट्रस्ट रेट कम कर दिया तो consumption क्या होगी और अगर बैंक इंट्रस्ट रेट बढ़ा दे consumption कम होगी ठीक है क्योंकि असल में लोग बैंक से उधार लेके भी चीज़ें खरीते हैं अगर बैंक का इंट्रस्ट रेट ज्यादा होगा तो लोग उधार लेके चीज़ें नहीं खरीदेंगे Interested कम होगा तो फिर उदार लेकर इससी ने खरी देंगे तो Interested ज्यादा होने से conception Interested ज्यादा ने 2 कंजम्शन क्या होती है कर दो दा का होफ कर रही है कहीं हो थे तो चुप करके उदर पॉंचे रहे ना स्वाल का जो आप दोना दें पहुंचे कही हो रहा है जो आप इदर दे रहे हैं अच्छा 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 इंट्रस्ट रेट इंक्रीज होगा कंजम्शन क्या होगी कंजम्शन डिकरीज हो जाएगी इंट्रस्ट रेट निकरीज होगा तो कंजम्शन बढ़ जाएगी चेंजन टेक्स रेट tax rate का भी effect तकरीबन वही है जो interest rate का है tax rate बढ़ेगा अगर मेरी जो income है उस पर ज्यादा tax लग जाए मेरी disposable income कम होगी मेरी disposable income कम होगी तो मेरे पास खर्च करने के लिए पैसे भी कम होगे हमारे consumption कम हो जाएगी tax rate increase होगा consumption कम हो जाएगी और अगर tax rate decrease होगा consumption जाएगी credit availability उधार की सहूलत मजूद है उधार की सहूलत क्रेड़ अविलिबिल्टी मजूद है consumption जाएगी अगर credit अविलिबिल्टी मजूद नहीं है अचा अब ये ऐहम concept money supply supply of money से मुराद क्या है मुलक में जो currency notes है circulation में ये कितने है government जब नए नोट छापती है market में नए currency notes तो हम कहते हैं money supply increase होगई economy में पाकिस्तान में जितने currency notes circulate हो रहे हैं अगर इनकी तदाद बढ़ जा हम कहेंगे money supply increase होगई और अगर government नए नोट ना छापे पराने नोटों को कैंसल करना शुरू करते हैं तो supply of money मुझे जरा सोच के बताईए जब 5000 का नोट छपा पहले नहीं होता था 5000 का 5000 का नोट छपने से मुलक में supply of money increase होई? decrease होई? increase होई और अगर government आज कैंसल करते 5000 का नोट supply of money decrease इस तरह हर हीद पे अगर जब government नए नोट छापती है supply of money increase होती है? decrease increase होती है बढ़ती है supply of money increase होने से लोगों के पास ज्यादा पैसे available होते हैं खर्श करने consumption पे क्या फरक पड़ेगा? increase हो जाती है supply of money decrease होने से decrease ये concept देखने में सिम्पल है लेकिन आगे चल की एक law बनेगा ये के supply of money increase होने से consumption increase होती है और supply of money decrease होने से consumption decrease होती है और ये भी एक law बनेगा ये दोनों concept simple है जैसे law of demand था था वो भी simple पहला और रहरे determinants क्लियर होए consumption क्या आपको? जी तोसरा मुझे बताइए disposable income increase होई consumption में का फ़रक बढ़ेगा increase disposable income अच्छा आप increase decrease ने हम कम ज्यादा करेंगे ताकि क्लियर लिवना increase decrease मिक्स हो जाता है disposable income ज्यादा होई consumption disposable income कम होई तो consumption भी कम हो जाएगी distribution of wealth equal है consumption ज्यादा distribution of wealth unequal है expectation है future में prices decrease होँगी expectation है future में prices increase होँगी central bank state bank of Pakistan ने interest rate 1% से बढ़ा दिया और अगर 2% से कम कर दिया गर्मी ने tax rate 10 की बज़ाए 12% कर दिया और 10 की बज़ाए 7% कर दिया ज्यादा हो जाएगी credit availability ज्यादा है favorable terms में credit available है consumption ज्यादा होगी supply of money increase supply of money कम हो गई consumption भी कम हो गई clear हो गया ये अच्छा आपको केंज का एक असूल ना बता दूँ कल के लेक्चर की बेसिक्स है तीन तीन statement दे दे लगा हूँ तीनों interrelated है जिसको समझ आ गया उसको केंज का लाव समझ आ गया इसे कहते हैं केंज psychological law of consumption क्या कहते हैं केंज psychological law of consumption भी कहते हैं केंज का लाव कंजंचन असल में केंज जो था उसने research की consumption के उपर के ये determinants तो है कंजंचन के लेकिन उसने का मैं देखता हूँ लोगों का behavior कैसा होता है consumption behavior के उपर लोगों ने study करने कि कोशश की केльierten केंज ने क्या स्टड़ि करने क्योश्च ऑपर क्या है कि लोगों के कंसम्शन बिहेविर के उपर कि लोग कब कंसम्शन ज्यादा करते हैं कब कम करते हैं उसे तीन हैरत अंगेज अजीब बातें बता चले की घंड़िय इनको नाम देते हैं लाफ कंसम्शन का पहले बात जब लोगों की इंकम इंकरीज होती है उनकी कंजम्शन भी इंकरीज होती है नहीं ये बात अजीब नहीं लगी आपको दूसरी बात अजीब लगेगी फिर पहली बात क्या है जब लोगों की इंकम इंकरीज होती है consumption ज्यादा होती है दूस्री बात लेकिन जतनी income बढ़ती है ओतनी consumption नी बढ़ती क्यों कुछ ना कुछ पहले क्या बताया उसने income increase होगी consumption बढ़ेगी दूसरी बात क्या बताई increase in consumption is not is equal to इंकम तीसरी इंकम का वो हिसा जो कंजूम नहीं किया जाता वो सेव ये जाता नहीं समझ आइ बात की पे सुनें तीन बाते बता ही उसने पहली बात इंकम एंकरीज ओगी चॉसे बार लेकिन कंजूमिशन इंकरीज नहीं कि जतनी इंकम है क्यों कि लोग सारी की सारी इंकम कन्सियूम नहीं करते कुछ ना कुछ सेव भी करते है वाट इस नाट कन्सियूमड इस सेव नहीं फिर से केंज का साइकलोजिकल लॉफ कंजम्शन पहला क्या इंकम इंकरीज होगी consumption increaseilage लेकिन increase in consumption increase in income के equal क्वाइब लोग सारी जहं consume ने करते what is not consumed is भी कैसी चलिए इसके ओपर कल इंशाला देखें ये इतना असान लाओ नहीं है उसने आहीं research करके बताया हमें अभी समझ नहीं आएगा नहीं ना, समझ नहीं जब तक के डायाग्राम नहीं आएगी शाबा तो कल के लेक्षिर में चाला डायाग्राम के साथ इसको डिस्कस करते हैं